जेहन दोस्तो, SSC की तरफ से X-Servicements के लिए एक बहुत बड़ी खुसकवरी दी गई है दोस्तो, SSC Stenographer Grade C and Grade D के पदोपर जो है वो भरती का नोटिफिकेशन SSC की दोरा उनकी ओफिसल वेपसेट पर अपलोड कर दिया गया है तो चलिए दोस्तो, आज की इस वीडियो में हम आपको इसी भरती से रिलेटेड जो भी पॉइंट से रिलेटेड टो X-Servicements पूरे की पूरे डिटेल्ड में बताने वाले हैं तो चलिए दोस्तो, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि इस्टेनोग्राफर की बेकंशी जो हैं वो SSC की तरफ से हर साल निकाली जाती हैं और इस्टेनोग्राफर की बेकंशी में दोस्तो, X-Servicements के जो बेकंशी होती है यह रिजर्ट वो हमेशा खाली जाती है तो कि एक्सर जो इस्टेनोग्राफर मिलते ही नहीं है तो अगर आपने इस्टेनोग्राफी नहीं की है तो आप कर लीजिए और अगर कर रखिए तो इस वीडियो को देखकर फॉर्म को अपलाई कर दीजिए आपकी जो जौब है वो गैरंटी से लग जाएगी तो सबसे पहले दोस्तों आप देखिए जो डेट फॉर समिशन ऑफ ओनलाइन एप्लिकेशन है वो है 26 जुलाई 2024 से 27 अगस 2024 यानि कि 26 जुलाई 2024 से 27 अगस 2024 तक आप अपनी एप्लिकेशन को फिल कर सकते हैं अगर आपके लिए दोस्तों एक्सरिसमेंज के कैटेगरी में आप अप्लाई कर रहे हैं और आपको दोस्तों कुछ प्रॉब्लम आई फॉर्म को फ्लब करते समय तो यह है टोल फ्री नंबर इस पर आप बात कर सकते हैं क्योंकि ज़्यादतार आर्मिक गेग रेजुएशन से से रिलेटेड एक्सरिसमेंज की क्यारी आतीं हैं तो आप इस नंबर पर कॉल करके अपनी जो क्यारी है उसके लिए क्लियर कर सकते हैं वेकंशी दोस्तों अभी तक करीब 2006 वेकंशी जैं और यह वेकंशी आगे पीछे भी यानिकी इंक्रीज डिक्रीज भी हो सकती है रिज आपकी एज रिलेक्सेशन तो दोस्तों एज रिलेक्सेशन आपके लिए इस प्रकार है कि आप कितनी भी एज है उसमें से अपनी सर्विस को माइनस कर दीजी जितने भी आप सर्विस करके पेंसन आउट हुए है और उसमें तीन साल और माइनस करिए उसके बाद में जो आपकी एज है वो इसमें नोटिफिकेशन जितनी भी एज दी गई है उससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए उसके होते हैं लेकिन आप इसमें से ले सकते है तो उसके अगर आपको दोबारा से दोस्तों एक सर्विस्में कोक्ता लेना है एक जाप जोएन करने की बाद में तो आपको क्या है जब करते ही एक सेल्फ डिक्लरेशन देना होता deeply पाट्मेंट के लिए जिस जिसके लिए आप और लेड़े अप्लाई कर चुके हैं तो आपको सेकंड जो के लिए भी एक्स रिसमेंट के कोटा मिलता है अभी दोस्तों ऐसे सर्विसमेंट है जो नियर फ्यूचर रिटार होने वाले यानिकि एक साल के अंदर वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं लेकिन उनके लिए दोस्तों कोटे का आनद जो है वो उठा सकते हैं अब बात करते हैं दोस्तों मैट्रिक लेशन याने की स्वरी एजूकेशिसं कि तो अगर आपके पास में दोस्तों एक्स स्भिसमेंट आप हैं और आपके पास में Indian Army Special Education of Special Certificate of Education है तो आप apply कर सकते हैं इसमें 10th class pass होकर भी, मतलब अगर आपके पास में Indian Army का graduation certificate है तो आप इसमें apply कर सकते हैं, ठीक है? नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं दोस्तों जो की इस भरती से रिलेटेड है चलिए आउट टू अपलाई ठीक है तो एक सर्विसमेंस या फिर कोई भी कंडिडेट्स है अगर इस भरती में अपलाई करना चाहते हैं तो SSC की जो न्यूब अपसाइट है ये वाली ठीक है जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा वहाँ से जाके अपलाई कर सकते हैं आगे चलते हैं दोस्तोव एपलिकाशन फिस सिविल कंडिडेट्स के लिए यह जो एपलिकीसन फिस हेब होगे दूस्तों हंड्रेड रुपह और एक सर्विसमेन के लिए यह जो फिस है वो नहीं देनी है यानिकी एक्जेम्टेट है तो आप फ्री आफ कॉस्ट इसमें उसके बाद में जनरल वारेनेस के पैपर को सॉरी कोस्चन सुनगे 50 50 मार्क से और उसके बाद में आपका दोस्तों English language and इसके लिए आपको टाइम दिये जाएगा दोस्तों तो गंटे ठीक है इस पेपर में दोस्तों आपका जोहबू निगेटिव मार्किंग होगी और निगेटिव मार्किंग है आपकी 0.25 मार्क्स की नेक्स दोस्तों वजय से कि मैं आपको बता ही चुका हूँ कि आप केबल अगर एक सर्विसमेन है तो केबल ग्रेट डी स्टेनोग्राफिक ग्रेट डी के लिए ही अपलाई कर सकते हैं तो अगर आप ग्रेट डी के लिए अपलाई करेंगे तो आपका CVE यानिकी कम्पिटर ब ट्रीनेट की होनी चाहिए है ओके तो आजी वीडियो में दोस्तों बस इतना ही है उम्मेद कर थे हैं यह पसंद आई होगी अगर यह दिए अपको पसंद देख लेना और अगर फिर भी नहीं समझ माए तो ये जो टोल फ्री नंबर दिया गया है इस पे आप कॉल करके कोई भी इंफर्मेशन ले सकते हैं तो चलिए कल फिर्म लेंगे एक नई वीडियो के साथ में तब तक लिए नमस्कार जैहिंद जैबाद